नमस्कार दोस्तों दक्की पॉइंट्स यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से हाजिर हैं जारखन सामाई ने गयान के कलास में और आज के कलास में हम देखेंगे जारखन के वजने अविहारन तथा जेविक उद्दानों के वारे में दोस्तों इस कलास में हम चर्चा करेंगे जारखन का कौन सा वजने अविहारन किस जगह पर है तथा उसकी अस्थापना कब होई थी तो चलिए शुरू करते हैं आज का कलास दोस्तों जारखन में सिर्फ एक मात्र राष्टिय उद्ध्यान है और उसका क्या नाम है बेतला राष्टिय उद्ध्यान याद रखिए का जारखन का एक मात्र राष्टिय उद्ध्यान है बेतला राष्टिय उद्ध्यान और इस उद्ध्यान की अस्थापना कब होई थी बेतला राष्टिय उद्यान की अस्थापना 1986 इस्वी में हुई थी और इस बेतला राष्टिय उद्यान की कुछ विशेस्ताएं हैं उनके बारे में हम बताते हैं और ये बेतला राष्टिय उद्यान लातेहार जिले में है और बेतला राष्टिय उद्यान में पहली बार शे सेरों की गंणा कहा पर हुई थी तो उशका एंसर हो जाएगा बेतला राष्टिय उद्यान जो जा हर फोरत इसके बाद और एक महत्वपूर्ण जानना जरूरी है कि 1973 से हम बाग परियोजना चलाई जा रही है 1973 में बेतला राश्टी उद्यान में बागों को बचाने के लिए एक परियोजना चलाई जा रही है दोस्तों इसके बाद हम देखते हैं कि जारखन में कोन-कोन से वन्यजीव अभ्यारन या वन्यजीव कर सरानस्थली है तो बारी-बारी से हम देखते हैं कि कौन से जगह पर है तथा उसकी अस्थापना कब होई थी तथा उसका छेत्रफल कितना है तो पहला इधर है अभ्यारण का नाम और हम देखेंगे पहला अभ्यारण का नाम है पलामू अभ्यारण पलामू अभ्यारण कहा है पलामू में है और इसकी अस्थापना 1976 इश्वी में हुई थी और पलामु अभ्यारन का छेत्रफल 794.333 किलोमीटर है तो याद रखिएगा 1976 इसकी अस्थापना है और इसका छेत्रफल 794.333 किलोमीटर है पलामु वन ने अभ्यारन में कौन-कौन से जानवर पाया जाते हैं अगले अभ्यारन का नाम है हजारी बाग अभ्यारन दोस्तों हजारी जगह का नाम इसके नाम में ही है तो हजारी बाग अभ्यारन हजारी बाग जिले में है और इसकी भी अस्थापना 1976 इश्वी में हुई थी और इसका छेतरफल 186.25 वर्ग किलोमीटर है और हजारी भाग अभ्यारन में कौन-कौन से जानवर पाया जाते हैं तेंदुआ, हीरन तथा सांभर दोस्तों एकले अभ्यारन का नाम है महुवाडाण भेडिया अभ्यारन दोस्तों इसके नाम से ही में ही भेडिया लगा हुआ है तो ये जरूर इसमें भेडियों की संख्या अधीक होगी तो महुवाडाण भेडिया भ्यारन का उन से जगह में है तो ये लातेहार में है और इसकी भी अस्थापना 1976 इश्वी में ही की गई थी और महुवाडाण भेडिया भ्यारन का चेतरफल कितना है 63.25 यानि की 63.25 वर्ग किलोमीटर इसकी चेतरफल है और महुवाडाण भेडिया भ्यारन में खासकर कौन से जानवर पाये जाते हैं तो भेडिया तथा हीरन खास करके पर्मुगुरुप से भेडिया पाया जाता है और साथी साथ हीरन भी पाया जाते हैं दोस्तों अगले अभ्यारन ने का नाम है दलमा अभ्यारन दलमा अभ्यारन कौन से जगा में है तो पुर्वी सिंभूम में है दल्मा अभ्यारन और इसकी भी अस्थापना 1976 इश्वी में हुई थी और इसका चेत्रफल 193.2 वर्ग किलोमेटर है और दल्मा अभ्यारन की खास्यत क्या है? इसमें प्रतकोन से जानवर की परधानता पाई जाती है तो दल्मा अभ्यारन में खास करके हाथी पाय जाते हैं इस अभ्यारन की खासियत या विशेस्ता यह है कि इसमें हाथीयों की सिंख्या बहुत ज्यादा पाय जाती है तो दर्मा हाथी के लिए ही खास कर जाना जाता है लेकिन इसके अलावत तेंदुगा तथा हीरन भी पाये जाते हैं दोस्तों अगले अभ्यारन का नाम है तोपचाची अभ्यारन तोपचाची अभ्यारन कहां परिस्तित है धनबाद में और इसकी अस्थापना कब हुई थी 1978 यानि इससे पहले जो चार अभ्यारन थे 1976 इस भी में स्थापित थी इस अभ्यारन की स्थापना 1978 यानि कि दो साल बाद और इसका छेत्रफल कितना है आठ दसमलो साथ पांच वर्ग किलोमीटर तो अप्चाची अभ्यारन धनबाद का छेत्रफल और इसमें कौन से वन्यजीव पाया जाते हैं तो तेंदुवा, हीरन, जंगली भालू, आदी उसके बाद अगले अभ्यारन का नाम है लावालोंग अभ्यारन जो चत्रा जिला में है और इसकी भेस्थापना 1978 इश्वी में हुई थी और इसका छेत्रफल है 207 वर्ग किलोमीटर और इसमें लावालोंग अभ्यारन में कौन-कौन से जानवर पाये जाते हैं मुख्यत वाग, तेंदुवा, नीलगाए, हीरन, सांभर तो एक चीज़े याद रखिएगा खासकर नीलगाए और सांभर दोस्तों अगले अभ्यारन का नाम है पारसनात अभ्यारन पारसनात की पहाड़ी कहां पर इस्थी थे गिरिडी में और इसकी अस्थापना 1981 वी में की गई थी और इसका चेत्रफल 49.33 है और इसमें कौन-कौन से जानवर पाये जाते हैं तेंदुवा, सांभर, हीरन, नीलगाए, आदी दोस्तों इसके बाद अगला जो अभ्यारन का नाम है उसका नाम है कोडर्मा अभ्यारन कोडर्मा अभ्यारन कोडर्मा में इस्थी थे और इसकी अस्थापना 1985 वी में हुई थी और इसका चेत्रफल 177, 95 है तथा इसमें तेंदुवा, सांभर, तथा हीरन जैसे जीव पाया जाते हैं अगले वजने अभ्यारन का नाम है पालकोड अभ्यारन गुमला पालकोड कहाँ परिस्थी थे गुमला जिला में और इसकी अस्थावना 1990 में हुई थी और इसका चेत्रफल 183, 18 है और इस अभ्यारन यानि की पालकोड अभ्यारन में जो मुख्य जीव हैं वन्ने जीव कौन-कौन से हैं तेंदुवा, जंगली हांथी, भालू, आदी दोस्तों अगला अभ्यारन है उद्वा, जील, पक्षी, विहार उद्वा, जील, पक्षी, विहार और ये साहब गंज में है देखिए ये थोड़ा अलग किस्म का है तो आपको याद रहना चाहिए उद्वा, पक्षी, विहार के नाम से जाना जाता है और ये पक्षियों क का एक उद्ध्यान है और यह साहव गंजिले में है तो और इसकी अस्थापना 1991 स्वी में की गई थी और इसका एरिया बहुत कम है पांच दस्मलो छे-पांच वर्ग किलो मीटर के छेत्रों में ही इसका विस्तार है और इसमें यह पच्छियों का एक अभिहारन है तो इसमें कौन-कौन से पच्छि पाय जाते हैं तो इनका नाम याद रखिएगा एक है बनकर नामक पच्छि जलकोवा बटान खंजर किंग फिशर आदी तो यह सारे पक्छियां उद्वा पक्छि विहार में पाय जाते हैं इसके बाद साथ ही साथ जो साइवेरियन पक्छियां बहुत सारे आती हैं वसंत्रितु में वो भी उद्वा पक्छि विहार में एक पक्छियों का अच्छा आवास माना जाता है दोस्तों अगला जो अभ्यारन है राजमहल पक्षी विहार वो अभी पक्षियों का ही उद्जान है और इसमें कौन-कौन से जीव पाया जाते हैं कबुतर, चुडूल, मधुमक्खी, बुलबुल, खंजन, आदी तो ये थे अमा जारखन के वन्य अभ्यारन उम्मीद करते हैं आपको ये सब आपके दिमाग में बस गया हुआ और जदी याद नहीं रहता है तो इस वीडियो को देखिए, बार-बार देखिए, रिपीट कीजी या नोट्स करते जाए ताकि आपके दिमाग में याद रहे अब देखते हैं जारखन में कौन-कौन से जयविक उद्दान है और किस जगह पर इस्थित है तो बिर्शा भगवान जयविक उद्दान है और ये कहा है Savior राची में दुदू सीटी पार्क बोकारों में है उसके बाद है मगर परजनन केंद्र रुक्का राची मगर परजनन केंद्र है राची के रुक्का नामक जगा में और इसको IUCN प्रोग्राम के तहट 1987 में इसकी अस्थापना की गई थी उसके बाद है विर्शा म्रिग विहार और ये भ और चीतल के संग्रक्षन के लिए ये स्थापना की गई है तो दोस्तों ये था जारखन के सारे वन जीवा और अभ्यारणियों के बारे में उम्मीद करते हैं आपको ये कलास अच्छा लगा होगा और हमारे यूट्यूब चैनल दकी पोइंट से जुड़े रहें और भी परिक्षार्थी हैं खास करके जो जे एससी के तियारी करते हैं उनके लिए फाइदा पहुंच सके दोस्तों अगले कलास में फिर हम मिलेंगे कोई नए टोपी के साथ तब तक आब अपना ख्याल रखिये धन्यवाद